Hello everybody, welcome to Ashish Singh Lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो आज की क्लास में हम jharkhand board का पेपर सॉल्व करने वाले हैं class 10th, और हम पेपर कौन सा सॉल्व करने वाले हैं? हम पेपर सॉल्व करेंगे model paper 2024। इससे क्या होगा, आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से आपका पेपर आएगा और आपको किस तरीके से उसे अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो आ जाओ इसको जल्दी से स्टार्ट करते हैं और पेपर को सॉल्व करते हैं और अच्छे से पेपर समझना है हमें। चलो, तो पहले यहाँ पर देख लो आपका, अ, 80 मार्क्स का पेपर होता है, 3 घंटे का पेपर होगा आपका, ठीक है। इसके कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जो आप समझ लो, अभी समझ लोगे तो वहाँ पर इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। तो यहाँ पे देखो आपके क्वेश्चंस आएँगे, इसमें 52 क्वेश्चंस होंगे टोटल, उसमें से 1 टू 30 आपके मल्टीपल चॉइस होते हैं और 1 मार्क के होते हैं। अब वो कैसे भी हो सकते हैं, वो अनसीन पैसेजेस वाले हो सकते हैं, लिटरेचर वाले हो सकते हैं, कैसे भी हो सकते हैं, ठीक है। तो, अ, मल्टीपल चॉइस होते हैं और 1 1 मार्क ईच के होते हैं। फिर 31 टू 38 आपके वेरी शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से आपको 6 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। जितने भी दिए हैं 7 8 9 10, जितने भी क्वेश्चन है, मतलब 31 टू 38 कितने हो गए, 8 क्वेश्चन हो गए। 8 में से आपको सिर्फ 6 अटेम्प्ट करने हैं और हर क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, 2 मार्क्स का है, मतलब 2 लाइन 1 लाइन में आंसर आपको देना है। उसके बाद 39 टू 46 आपके शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से भी आपको 6 करने हैं और ये आपके 3 मार्क के होते हैं, मतलब 2 3 4 लाइन तक का आंसर आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद 47 टू 52 जो है आपके, वो कितने हैं, 5 मार्क्स के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सीधी सी चीज़ है। इसके अलावा जब आप क्वेश्चंस करोगे ऊपर भी आपको लिखा हुआ दिया जाएगा कि भाई 6 अटेम्प्ट करने हैं, 2 अटेम्प्ट करने हैं, 5 अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप इसको अभी समझ लोगे तो वहाँ पे सिर्फ आपको रीड करना होगा, टाइम आपका वेस्ट नहीं होगा। चलो अब हम हमारा सेक्शन ए देखते हैं। हमारा सेक्शन ए क्या है, रीडिंग है, यहाँ पर पैसेज दिया हुआ है आपको, इसके बेसिस पे आपको मल्टीपल चॉइस है। तो पहले पैसेज पढ़ेंगे, अनसीन पैसेज मैंने आपको करा रखे हैं, आपको पहले एक बार इसको सिंपली रीड करना है और फिर इसको समझ कर रीड करना है एक और बार। तो हम यहाँ पर डायरेक्ट समझ कर रीड कर रहे हैं। One of the greatest values of punctuality is that it gives discipline to life. We have to get up in time, we have to do things at the appointed time. ठीक है, एक बहुत अच्छी वैल्यू, एक बहुत अच्छी वैल्यू सॉरी पंक्चुअलिटी की क्या है कि वो हमें डिसिप्लिन सिखाता है लाइफ में। पंक्चुअलिटी कि हर काम टाइम पे होना, टाइम के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें करना, ठीक है, सारी चीज़ें उठना टाइम पर है, जो भी काम है उस टाइम के अकॉर्डिंग करना है, जो हमने उसके लिए अपॉइंट किया है, शेड्यूल किया है। All this entail certain amount of sacrifice. इसमें हमें थोड़ा बहुत त्याग भी करना पड़ता है चीज़ों का, है ना। थोड़ा जो हमें आ, क्या कह सकते हैं हम इसे कि भाई एक अगर आपका एक शेड्यूल है अच्छा है तो हो सकता है आपको थोड़ी अपनी नींद सेक्रीफाइस करनी पड़ रही हो, थोड़ा आपका एंटरटेनमेंट कम करना पड़ा हो, बट ये सारी चीज़ें आगे जाके काफ़ी ज़्यादा आपको बेनिफिट भी देती हैं।
It dispels laziness and removes our take it easy attitude. इससे क्या होता है, हमारी जो आलसी, आलसीपना है हमारे अंदर वो ख़त्म होता है और हम जो चीज़ों को टेक इट ईजी लेते हैं, फॉर ग्रांटेड लेते हैं, हल्के में लेते हैं, वो एटीट्यूड भी हमारा फिनिश होता है। Our disciplined person always gets recognition and social expe-, acceptance. <coughs> Sorry, अच्छा माइंड मत करना, थोड़ा सा मुझे कोल्ड हुआ हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो पर्सन डिसिप्लिन्ड होता है ना, उसको मतलब काफ़ी ज़्यादा लोग अच्छा मानते हैं, उसको रिकॉग्निशन भी मिलता है, उसको एक्सेप्टेंस मिलता है कि हाँ ये व्यक्ति जो है, अ, अपना सारा काम टाइम पे करता है, लोग उस पर ट्रस्ट भी करते हैं। He is wanted and appreciated, therefore punctuality can make us socially acceptable people. ठीक है, उसकी नीड होती है लोगों को कि हाँ नहीं यार ये बंदा ट्रस्टवर्दी है, सारा काम टाइम पे करता है, ये वाला काम भी टाइम पर हमें करके देगा, है ना। ये सारी चीज़ें होती हैं जिससे हमें क्या होता है, सोशली एक्सेप्ट किया जाता है। Lack of punctuality affects a man's life in various ways. आप देखो बहुत सा, अगर हमारी लाइफ में पंक्चुअलिटी नहीं है तो काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है उसका हमारी लाइफ पे। If people of various occupations like teachers, students, politicians etcetera become punctual, the country would develop in multiple ways. अब देखो क्या है, हर जगह क्या हो रहा है, हर चीज़ को बिल्कुल आसान लिया जाता है, फॉर ग्रांटेड लिया जाता है, कोई काम टाइम पे होता ही नहीं है। अगर चीज़ें टाइम पे होने लगे तो कितना ज़्यादा डेवलपमेंट हो सकता है हमारी कंट्री का। It would bring glory and a bright future to the country. Look at the great world leaders who have achieved fame and success. Punctuality was their hallmark. ठीक है, अब अगर आप जितने भी बड़े-बड़े लीडर्स को देखोगे जो पहले थे, उन सब में क्या था, पंक्चुअलिटी थी, है ना, और इसी वजह से उन्होंने आज देश को इतना आगे पहुंचा दिया है। ठीक है, अब यहाँ पे इसके बेसिस पे क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं, सारे मल्टीपल चॉइस है, बहुत ईजी है, इजीली हो जाएँगे, दिक्कत नहीं आएगी। चलो, lack of punctuality affect man's life. हमने देखा कि भाई ना काफ़ी सारे तरीकों से क्या होता है, अगर पंक्चुअलिटी नहीं है हमारे अंदर तो वो काफ़ी ज़्यादा तरीकों से अफेक्ट करती है मैन की लाइफ को, तो वेरियस वेज यहाँ पर करेक्ट होगा। Who gets recognition in so-, social acceptance? किसको रिकॉग्निशन मिलती है, सोशल एक्सेप्टेंस मिलती है? एक ऐसे व्यक्ति को जो डिसिप्लिन नहीं है, एक ऐसा व्यक्ति जो डिसिप्लिन्ड है, एक ऐसा पर्सन जो सेक्रीफाइस करता है, या एक पर्सन जो आलसी है। तो इसको मिलती है जो डिसिप्लिन्ड है। Advantage of punctuality is, punctuality की एडवांटेज क्या है, है ना, उससे हमें क्या बेनिफिट मिल रहा है? हमारी लाइफ डिसिप्लिन बनती है, हमारी लाइफ अच्छी होती है, हमारी लाइफ इजी हो जाती है, हमारी लाइफ वैल्यूएबल हो जाती है। तो एडवांटेज ऑफ पंक्चुअलिटी क्या है, हमारी लाइफ डिसिप्लिन हो जाती है। One word for take it easy, है ना, जो चीज़ कोई आरा, मतलब हल्के में ले, ले रहा है वो क्या होता है, लेजी होगा, क्योंकि उसको हम सेफ नहीं बोलेंगे, केयरफुल नहीं बोलेंगे, और काफ तो यहाँ पे वर्ड रिलेट ही नहीं कर रहा है, तो कैसा इंसान बोलेंगे उसको हम, लेजी।
Punctuality is considered as a symbol of, punctuality को किस चीज़ का सिंबल माना गया है? वर्ल्ड लीडर्स का। हमने देखा था हॉलमार्क बोला गया था, है ना, तो वर्ल्ड लीडर्स का। सिनोनिम ऑफ गुडनेस, गुडनेस का सिनोनिम क्या है, मतलब समानार्थी क्या है? अच्छाई, ठीक है, अच्छाई का समानार्थी बताना है यहाँ पर आपको, है ना, गुडनेस का। तो देखो यहाँ पर ऑप्शंस क्या क्या आपके पास, इंटेल, रिकॉग्निशन, वर्च्यू, की, है ना। तो आप यहाँ देखो इंटेल अलग हो गया, रिकॉग्निशन कोई चीज़ को रिकॉग्नाइज करना, की नहीं होगा, तो यहाँ कौन सा ऑप्शन होगा? Virtue. Antonym for success is, ठीक है, एनोनिम ऑपोजिट, सक्सेस का ऑपोजिट क्या होता है? फेलियर होता है। What brings glory and a bright future to the country, क्या चीज़ है जो ग्लोरी और ब्राइट फ्यूचर लाएगी कंट्री के लिए? ऑब्वियसली पंक्चुअलिटी, ठीक है, इस तरीके से आपको करने हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी आपसे पूछा जा रहा है उसको, जो भी इनमें से करेक्ट है ऑप्शन वो देखना है, ठीक है, जो भी यहाँ पर ऑप्शन करेक्ट है उसको टिक करना है। तो पहला आपसे बोला जा रहा है indirect speech of he said to me I am writing a letter, ठीक है, यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच बताना है इस चीज़ का कि उसने मुझसे कहा कि मैं लेटर लिख रहा हूँ, ठीक है। तो इसका इनडायरेक्ट देखो यहाँ पर क्या क्या है। देखो जब भी हम सेड टू मी बोलते हैं तो हम क्या करते हैं, टोल्ड मी बोल देते हैं। तो देखो यहाँ पर टोल्ड मी, टोल्ड मी कहाँ कहाँ पर आ रहा है, बी और सी में, ठीक है। अब यहाँ पर देखो वो किस टेंस में बात कर रहा है, प्रेजेंट टेंस में बात कर रहा है। He told me I am writing a letter, ठीक है। लेकिन जब हम किसी दूसरे तीसरे पर्सन को ये चीज़ बताएँगे तो ऑब्वियसली ये काम हो चुका होगा, तभी तो हम बता रहे हैं, मतलब ये चीज़ पास्ट में जानी चाहिए। तो यहाँ पर देखो एम आ रहा है, यहाँ वॉज आ रहा है, तो पास्ट में कौन सा वाला है, सेकंड वाला, तो इसलिए आपका करेक्ट कौन सा होगा, सेकंड वाला। He told me that he was writing a letter. Indirect speech, direct speech मैंने समझाए हुए, तो इतनी दिक्कत नहीं होगी। इनडायरेक्ट स्पीच बतानी है, the teacher said the sun rises in the east. आप देखो जो चीज़ यूनिवर्सल ट्रूथ होती है ना वो वैसी की वैसी ही रहती है, सन ईस्ट से ही निकलता है, है ना। तो यहाँ पे कोई भी आपका टेंस चेंज नहीं होगा, ठीक है। सिर्फ आप डिफरेंस कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर सेड की जगह टोल्ड, है ना। तो अब देखो आपके पास ऑप्शन क्या क्या है वो देखो। The teacher told me that the sun rises in the east, the teacher asked me the sun rises in the east, the teacher said that the, देखो क्योंकि यहाँ पर क्या था, एक तो यहाँ पर कोई तो वो नहीं लिखा था सेड टू, है ना, तो यहाँ पर टोल्ड टू नहीं हुआ हमारा, ठीक है। समझे यहाँ पर बात को, कोई टू मी तो लिखा ही नहीं था आगे, है ना, टू मी होता तो हम उसको चेंज करते, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा वाला करेक्ट है, the teacher said that the sun rises in the east, क्योंकि यहाँ तो लिखा ही नहीं है कि भाई किसको बोला, है ना, तो टोल्ड मी आस्क्ड मी हो ही नहीं सकता, इसलिए यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट होगा। क्लियर?
I dash football for 5 years, ठीक है, I, I play, I am playing, I have been playing, has been, देखो हैज तो नहीं होगा, आई के साथ हैज नहीं आता, या हैव होगा या एम होगा या वॉज होगा। अब यहाँ पर देखो 5 साल से वो खेल रहा है, है ना, अभी तक खेल रहा है, क्योंकि यहाँ कोई, अ, पास्ट वाला ऑप्शन नहीं है हमारे पास, प्लेड वाला ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे देखो या तो बी या सी, इन दोनों में से कोई एक आंसर आपका क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्योंकि आप 5 सालों से कंटिन्यू खेल रहे हो ना, तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस वाला जो टेंस है, तो I have been playing football for 5 years. Dash God fulfil your wishes. देखो हम कभी भी किसी को, आ, वो देते हैं, विश करते हैं, तो हम क्या बोलते हैं, मे, तो यहाँ पे ए सिंपल आ जाएगा, may God fulfil your wishes. Dash you lend me your book, ठीक है, आप किसी से पूछ रहे हो कि भाई क्या तुम मुझे अपनी बुक उधार दोगे, है ना, तो आप ऑब्वियसली जब हम ऐसे कुछ पूछते हैं तो आप क्या बोलोगे, could me, could you lend me your book, ठीक है, और यहाँ क्वेश्चन मार्क। बहुत ईजी है, ठीक है, ग्रामर जिसने अच्छे से पढ़ी है उसको डिफिकल्टी आनी ही नहीं है। Manish is driving a car is an example of, Manish is driving a car मतलब वो देखो अभी भी चला रहा है और इज हमारा प्रेजेंट में होता है, है ना। यहाँ पर देखो क्या है कि भाई एक तो प्रेजेंट है और अभी भी चला रहा है तो कंटिन्यू है, है ना, अभी भी कंटिन्यू कर रहा है ड्राइविंग, तो सिंपल है यहाँ तो प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस हो जाएगा हमारा। He dash the place a few month back. अब यहाँ देखो कुछ महीनों पहले, मतलब यहाँ पे जो भी वर्ब आएगा वो पास्ट टेंस में आएगा, तो विजिट और विजिट हम प्रेजेंट के लिए यूज करते हैं, विजिटिंग भी हमारा कंटिन्यूस में आता है, तो ऑब्वियसली सी यहाँ पर करेक्ट होगा, he visited the place a few month back, ठीक है। Change into negative sentence, he is poor. जब भी हम कोई असर्टिव को नेगेटिव में चेंज करते हैं तो हम क्या करते हैं, एक तो नॉट लगाते हैं, दूसरी बात जो हमारा यहाँ पर एडजेक्टिव या जो भी यूज़ कर रहे हैं उसका हम हमेशा ऑपोजिट यूज़ करते हैं। तो पुअर का ऑपोजिट रिच, ठीक है, तो ही इज नॉट रिच, मतलब हमें क्या करना है, सिर्फ इसको सेंटेंस को ट्रांसफॉर्म करना है बिना उसका मीनिंग बदले। तो ही इज पुअर का मतलब क्या हुआ, he is not rich negative में। क्लियर। नेक्स्ट देखो यहाँ पे एक पैसेज है आपके पास, उसके हिसाब से क्वेश्चन एंड आंसर्स करने हैं आपको। He failed to muster up courage to take the plunges which appeared to him so desperate. His father and mother had come around calling to him shrilly, upbraiding him, threatening to let him starve on his ledge unless he flew away. But for the life of him, he could not move. ठीक है, तो ये कौन सा वाला है हमारा, हिज फर्स्ट फ्लाइट वाला है, है ना। पढ़ने से ही पता चल गया क्योंकि उसके फादर मदर उस पर चिल्ला रहे थे, उसने करेज इकट्ठा किया फिर भी वो नहीं उड़ पाया, है ना। ये हमने कहाँ देखा था, सीगल वाली जो स्टोरी थी हिज फर्स्ट फ्लाइट उसकी, ठीक है। तो यहाँ पर ही कौन है पहली लाइन में, किसने करेज इकट्ठा किया उड़ने के लिए, ऑब्वियसली यंग सीगल ने। This extract has been written by, ठीक है, किसके द्वारा लिखी गई थी हिज फर्स्ट फ्लाइट में ये वाली स्टोरी, ठीक है, किसके द्वारा लिखी गई थी इस फर्स्ट फ्लाइट में? जो फर्स्ट वाला हमारा सीगल वाला पार्ट था, मैं ब्लैक एरोप्लेन की बात नहीं कर रही हूँ, ठीक है, किसके द्वारा लिखी गई थी? जल्दी बताओ। लियाम ओ फ्लर्टी के द्वारा लिखी गई थी। What does the word threatening mean here? ठीक है, थ्रेटनिंग का मतलब क्या है यहाँ पर? ओबे करना, हंसना, डराना, है ना, या फिर जोक। ठीक है, तो यहाँ पर क्या मतलब है? ऑब्वियसली उसको डराना कि भाई उड़, डांट रहे थे उसको, डरा रहे थे। Choose the correct option and answer the following questions. What did the otter look like? Otter कैसा दिखता था? एक छोटे से ड्रैगन जैसा। What is the country's greatest wealth? Country की ग्रेटेस्ट वेल्थ क्या है? उसकी ग्रेटेस्ट समृद्धि क्या है? नेल्सन मंडेला हमने पढ़ा था, उसका है ये। क्या है? उसके लोग, it's people. What was Gautam Buddha's early name? Gautam Buddha का पहले नाम क्या था? अब यहाँ देखो कंफ्यूज मत होना, सिद्धार्थ और सिद्धार्थ लिखा है तो हमेशा ध्यान रखना कि भाई ए वाला जो होता है वो करेक्ट आएगा, सिद्धार्थ। ठीक है, सिद्धार्थ नहीं सिद्धार्थ। क्लियर? नेक्स्ट देखो, the baker from Goa was called. जो गोवा का बेकर था उन्हें क्या बोला जाता था? पैडर बोला जाता था। What are the two negative creatures that Robert Frost used as carriers of positivity? कौन से हमने जो, अ, पढ़ी थी वो वाली snow of dust, dust of snow वाली स्टोरी, उसमें कौन से दो नेगेटिव क्रिएचर रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने यूज किए थे, पॉजिटिविटी के कैरियर्स बताए थे उन्हें, कौन से थे? हेमलॉक ट्री और क्रो। ठीक है, कौन से थे? हेमलॉक ट्री और crow. Why should the tiger lurking in shadow? ठीक है, जो टाइगर है वो ऐसे शेडोज में से झाँक कर क्यों देखेगा? गुस्से की वजह से, डर की वजह से, डियर को पकड़ने के लिए, मतलब हिरन को पकड़ने के लिए, या, या फिर गुस्सा और डर दोनों की वजह से आपको ये बताना है। तो किस वजह से भाई वो शिकार करने के लिए वहाँ से झाँक रहा था, है ना, to catch the deer. What was Horace allergic to? Horace को किस चीज से एलर्जी थी? डस्ट से एलर्जी थी, फ्लावर्स की स्मेल से एलर्जी थी, या जो पॉलन है उसके जो सीड्स होते हैं फ्लावर के उनसे एलर्जी थी, या मिल्क से एलर्जी थी? तो हॉरेस को किससे एलर्जी थी? फ्लावर्स की खुशबू से। What did the doctor in the story A Triumph of Surgery advise? जो हमने स्टोरी पढ़ी थी अ ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी, उसमें वो ट्रिकी को क्या एडवाइस करता है ये बताना आपको कि उसका फूड बंद करो, उसको एक्सरसाइज कराओ, उसको स्ट्रिक्ट डाइट पर रखो। तो तीनों ही बोलता है वो, तो ऑल ऑफ दीज। बहुत ईजी है आपके मल्टीपल चॉइस वाला सेक्शन, बहुत ईजीली पूरे मार्क्स यहाँ स्कोर कर लोगे, 30 marks. Who is Fowler in the story of the Midnight Visitor? Fowler कौन था मिडनाइट विजिटर वाली जो स्टोरी हमने पढ़ी थी उसमें वो क्या था? कोई सीक्रेट एजेंट था? नहीं। स्पाई था? नहीं। पर्सनल इन्वेस्टिगेटर था? नहीं। वो क्या था? राइटर था जो ऑसेबल के बारे में लिखने आया था।
What type of man was Griffin? Griffin कैसा इंसान था? Lawless person, brilliant scientist, engineer. तो वो एक लॉलेस पर्सन भी था और एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट भी था, तो both A and B. What did Ramlal demand as dowry? Ramlal ने, अ, दहेज के रूप में क्या मांगा था? पैसे मांगे थे ऑब्वियसली, ठीक है, भोली वाली स्टोरी जो हमने पढ़ी है। तो स्टोरीज देखो, मैं आपको बार बार बोलती हूँ, अगर आपको स्टोरीज अच्छे से याद है ना तो कहीं डिफिकल्टी नहीं आएगी, पेपर बहुत ईजीली आप क्या करोगे, सॉल्व कर लोगे। देखो यहाँ पर मैंने भी आपके साथ ही पढ़ा है, मैं ऐसा नहीं कि दोबारा कहीं रिवाइज करती हूँ जब पेपर आपका कराती हूँ सॉल्व, नहीं, आपके साथ ही पहली बार मैं ये पेपर जब बस बनाती हूँ तब देखती हूँ, उसके अलावा मैं इन्हें सॉल्व नहीं करती, आपके साथ ही बैठकर मैं यहाँ इन्हें सॉल्व करती हूँ, ठीक है। तो स्टोरीज देखो मुझे पढ़ा पढ़ा कर याद हो गई, आपको पढ़ पढ़ कर भी याद हो जाना चाहिए, बहुत ईजिली यहाँ सॉल्व कर लोगे। क्लियर है? ठीक है, तो ये तो वन टू थर्टी हमारे क्वेश्चंस हो गए वन वन मार्क्स के, और काफ़ी ईजिली आप यहाँ पर थर्टी स्कोर कर सकते हो पूरा का पूरा। क्लियर? चलो आओ अब हम वेरी शॉर्ट पे आते हैं। रीडिंग सेक्शन है हमारा, पैसेज पढ़ना है, ठीक है, उसमें से फिर छः कोई क्वेश्चंस का आंसर करना है, ठीक है। तो पहले आ जाओ, पैसेज पढ़ेंगे हम। The camel is the oldest of domestic animals. It has been used for thousands of years by the desert people of Africa and Asia to supply many of their needs. On the fertile edges of the desert, camels pull plow, turn wheels to irrigate the field. ठीक है, तो यहाँ पे बताया गया है कि काफ़ी ओल्ड जो है डोमेस्टिक एनिमल है, पालतू जानवर है कैमल, ठीक है, और अफ्रीका और एशिया के लोग जो हैं इसको काफ़ी सा-, हज़ारों सालों से जो है यूज़ कर रहे हैं अपनी नीड्स के लिए, है ना, उनकी चीज़ें सप्लाई करने के लिए, और जो फर्टाइल एजेस हैं मतलब जो फील्ड्स वगैरह है वहाँ पर भी यूज़ कर रहे हैं उन्हें। In the desert itself they are still almost the only means of transport. Desert में अभी भी ये सिर्फ इकलौता मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, है ना। They supply food, milk and clothing in the form of wool and leather. This useful animal is well adapted to life in harsh and dry lands. अब यहाँ पे ये जो एनिमल्स हैं किस चीज़ के सप्लाई में काम आते हैं, खाना पीना कपड़े इनकी चीज़ों में, और ऐसा बिल्कुल ड्राई और हार्श एनवायरनमेंट में इन्होंने खुद को सर्वाइवल के लिए अडाप्ट कर लिया है वहाँ पर। The Arabian has one hump, the Bactrian camel has two. जो उनके ऊपर ऐसा नहीं होता हम्प निकला हुआ होता है, तो जो अरेबियन स्पीसीज हैं उनका एक ही हम्प होता है और जो बैक्टीरियन स्पीसीज हैं उनके दो होते हैं। The hump is in fact a store of fat. Hump क्या होता है? फैट स्टोर करने की एक जग-, जगह है। It is used as a source of energy when food and water are scarce. ठीक है, ये क्या है? सोर्स ऑफ एनर्जी है, जब कभी भी पानी या खाने की कमी होती है तो ये, ये यूटिलाइज करते हैं। When it does drink, the camel can take up, uh, 200 liters of water in 10 minutes. जब वो पानी पीता है तो कैमल जो होता है वो 100 लीटर तक पानी 10 मिनट में पी सकता है। The camel has broad soft feet for a steady grip in, grip in sand.
Thick skin protects it from the sharp day time sun and very cold nights. उसके जो पैर होते हैं वो काफ़ी गद्देदार और काफ़ी चौड़े होते हैं, जिसकी वजह से उसकी ग्रिप बनती है मिट्टी पर, है ना, फिसलता नहीं है उसका पैर। और उसकी काफ़ी मोटी स्किन होती है, जिसकी वजह से उसको सूरज की इतनी तेज़ गर्मी से भी प्रोटेक्शन मिलती है और रात की ठंडी हवाओं से भी। The camel's eye have three eyelids to help keep out sand. Its ears and nose are also adapted to keep out sand storms. ठीक है, उनकी जो आंखें, जो उनकी पलकें होती हैं, उनमें ऐसी थ्री लेयर्स होती हैं, थ्री फोल्ड्स होती हैं, ताकि सैंड उनकी आंखों में ना जाए। और उनकी आँखें, जो नाक और कान होते हैं वो भी इसी तरीके से एडजस्ट हो जाते हैं कि सैंड स्टॉर्म्स वगैरह जो तूफान होते हैं मिट्टी के, उनमें भी वो सर्वाइव कर पाते हैं। Camels stand about two meters high at the shoulder and weigh 500 to 800 kilos. ठीक है, आप उनका यहाँ पे हाइट दे दिए कि भाई दो मीटर लंबे होते हैं और 500 से 800 किलो उनका वजन होता है। अब यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं। ठीक है, यहाँ पे देखो आठ क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं, जिसमें से आपको सिर्फ छः अटैम्प्ट करने। अगर आप ये वाले जो यहाँ वाले जितने भी क्वेश्चन है वो अटैम्प्ट करो तो दोनों अटैम्प्ट करने, ऐसा नहीं कि इनमें से भी एक एक करो, नहीं, इनमें से सारे दो दो आपको लिखने पड़ेंगे और इनमें से जो है आपको लिखना है। तो आपको कोई भी छः अटैम्प्ट करने हैं, हम यहाँ सारे सॉल्व करेंगे। How is the camel use by the people of Africa? Africa के लोग उसे कैसे, लोग उसे कैसे यूज़ करते हैं, तो आप यहाँ से उसका आंसर लिखोगे फर्स्ट वाला। It has been use for thousand of years by the desert people of Africa and Asia to supply many of their needs. Simple इस तरीके से लिखोगे। ठीक है, what does a camel's hump have? ठीक है, तो क्या होता है यहाँ पे इसका आंसर इस तरीके से लिख लो, द कैमल्स हम्प। ठीक है, आप यहाँ हैव नहीं लिखोगे, हैज लिखोगे, हैज स्टोर्ड फैट, बस simple. Name any two works done by the camel, कोई भी दो काम बताने। ठीक है, अब आप उसमें ये भी कर सकते हो, camels pull plough, turn wheels to irrigate field. ठीक है, they also carry goods to the market. ठीक है, और ये ओनली मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है डेजर्ट में। ठीक है, ये सारी चीज़ों में से आपको कोई भी दो लिखने तो ईजीली आप लिख सकते हो। What is the height of the camel, ये वाला लास्ट वाला है, आपका हाइट और वेट बताना है। तो सिंपल ये रहा, टू मीटर्स हाइट होती है और वेट कितना होता है, 500 टू 800 किलोज। ठीक है, इन चारों में से आप चाहो तो दो अटेम्प्ट करो, तीन अटेम्प्ट करो या चारों अटेम्प्ट करो, आपके ऊपर है। ठीक है, उसके अलावा फिर यहाँ नीचे वाले क्वेश्चन देखो, इनको कंप्लीट करना है सेंटेंसेस को। This useful animal is well, इस सेंटेंस को कंप्लीट करना है, देखो कहाँ पर ही गिरा। This useful animal is well adapted to life in harsh in and dry lands. ये वाला आपका यहाँ पर आ गया, आप इसको कंटिन्यू करोगे। क्या मार्क कर रखा है उसको हमने, थर्टी फाइव का ए है ना, तो इसको यहाँ पर आप थर्टी फाइव लिख लो ताकि आपको ध्यान।
नेक्स्ट वाला देखो, द कैमल्स आईज हैव, ठीक है, उसकी आंखों में क्या होता है, ये रहा, ठीक है, इसको 35 का बी लिख लो यहाँ पर, ठीक है, ये ए था, ये बी है, द कैमल्स आई हैव, ठीक है, क्या है यहाँ पर, यहाँ से लिखोगे 3 eyelids to help keep out sand, ये आपका हो जाएगा 35 का बी, ठीक है। अगर आप थर्टी फिफ्थ अटेम्प्ट कर रहे हो तो ए बी दोनों आपको करने हैं, क्लियर है यहाँ पर। नेक्स्ट देखो, make sentence with the following words, आपको सेंटेंस बनाने हैं, ठीक है, हम यहीं इसी पैसेज में से निकाल लेते हैं, और अगर आपको और कुछ ईजी लगता है सेंटेंस तो आप वो बना सकते हो। जैसे कि हमने देखा the camel is the oldest domestic animal, ठीक है। और क्या करो साथ में जो आपने, अ, जो आपका पेपर चेक करेंगे ना, उन्हें ये और अच्छा लगे उसके लिए क्या करो, आप उनके लिए इजी कर दो कि हाँ आपने जो वर्ड यूज़ किया उसको आपने हाईलाइट कर दिया, अंडरलाइन कर दिया। सेकंड है आपका ट्रांसपोर्ट, तो आप यहाँ पे जो है इसमें से ही डाल सकते हो, the camel is the only means of transport, वो कर दो अंडरलाइन, इन दी डेजर्ट। और अगर आपको कोई दूसरा इजी इससे आ रहा है तो आप वो भी लिख सकते हो, आपको सिर्फ ये वर्ड्स यहाँ पर इस्तेमाल करके सेंटेंस बनाना है। सिनोनिम लिखने हैं, समानार्थी बताने, अ लॉट ऑफ के देखो मच भी होता है, एडिक्वेट भी होता है और एबेंडेंट भी होता है। आपको कोई एक लिखना है, मैं यहाँ आपको ऑप्शंस दे रही हूँ, आपको जो याद हो जाए आप लिख सकते हो अगर आ जाता है तो, है ना। फ्रूटफुल, फ्रूटफुल के लिए आप, आ, फर्टाइल लिख सकते हो, रिप्रोडक्टिव लिख सकते हो, ठीक है, जिससे कोई एडवांटेज मिल रहा है आपको, कुछ मिलेगा इससे, ठीक है। और बेनिफिशियल लिख सकते हो। इस तरीके से कोई एक आपको यहाँ इसका समानार्थी शब्द लिखना है। अब यहाँ पे ऑपोजिट लिखने हैं, देखो मॉडर्न का सिंपल है ancient, ancient times, modern times, hardly का भी इजी है, इजीली। इस तरीके से आपको सिंपली करना है। तो ये वाले तो बहुत ईजी है, अगर क्वेश्चन एंड आंसर्स ढूंढने में टाइम वेस्ट नहीं करना तो ये वाले 4 अटेम्प्ट करके यहाँ से कोई भी 2 अटेम्प्ट कर लो, या जैसे आपको अच्छा लगे आप कर सकते हो, बस आपको 6 करने हैं यहाँ पर। देखो नेक्स्ट आपका राइटिंग सेक्शन है, इनमें भी आपको 3 ऑप्शन है, 3 में से आपको कोई क्या करना है, 2 ही अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है, कोई 2 ही आपको अटेम्प्ट करने हैं।
चलो देखो यहाँ पर, write a letter to your younger brother advising him to avoid bad company. छोटे भाई को लेटर लिखना है कि भाई बुरी संगत से बचो, दूर रहो, ठीक है। एड्रेस डालोगे, एड्रेस नहीं है तो कोई भी अपना एड्रेस डाला आपने, ठीक है। सेंडर्स एड्रेस डलता है, फिर डेट डालोगे, डेट का फॉर्मेट ये है, फिर स्पेस देके यहाँ पे कोई आपको वो फॉर्मेलिटी नहीं करनी है क्योंकि इनफॉर्मल लेटर है, ठीक है। आपने नाम दे दिया अपने भाई का, नाम नहीं गिवन आपको क्वेश्चन में तो आप अपनी मर्जी से कुछ भी नाम दे दो। I was very unhappy and full of grief to read the letter of your class teacher who informed that you have started moving in the company of bad boys. ठीक है, ये लिखोगे कि भाई मैं काफ़ी नाखुश हूँ, काफ़ी मुझे दुख हुआ ये जानकर तुम्हारी क्लास टीचर का लेटर पढ़कर कि तुम जो हो बुरी संगति में पड़ गए हो। Your class teacher has made a very strong complaint against you and this is really shocking news and it was not accepted expected of you. ठीक है, तुम्हारी क्लास, तुम्हारी क्लास टीचर जो है उन्होंने काफ़ी, अ, कंप्लेन की है तुम्हारे बारे में और ये काफ़ी ज़्यादा शौक वाली बात है हमारे लिए। लिखना हो तो लिखो वरना नहीं, मैंडेटरी नहीं है। यहाँ से यहाँ तक ही सिर्फ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो मैं मार्क कराऊंगी वो तो आपको लिखना है ही, ठीक है। ये वाली लाइन तो आपको डालनी ही डालनी है। उसके बाद अगर आप चाहो, अगर आपको याद हो जाती तो आप लिखो, वरना इतना भी सफिशेंट है, इनफ है। It is very shocking to know that you have started bunking classes to see movies and have also started smoking. यहाँ पे भी देखो आपकी मर्जी, आप सिर्फ यहाँ बंकिंग क्लास तक लिख दो, इतना भी लिखोगे, ठीक है। उनको क्या पता टीचर को क्या कर रहे हो आप, है ना। तो आप सिर्फ इतना लिख दो, it is very shocking to know that you have started bunking classes. अगर आपको लिखना है आगे और बढ़ा के लिखना है तो लिख दो to see movies and also started smoking, ठीक है। ये आपका ज़रूरी नहीं है, फिर यहाँ से आपको लिखना ज़रूरी है। If this tendency continues the day may not be very far when you will start gambling, consuming alcohol and taking drugs, ठीक है। अगर ये ऐसा ही चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं है जब तुम जुआ खेलना, शराब पीना, ड्रग्स लेना भी शुरू कर दोगे, ठीक है। You must know that a man is known by the company he keeps. If you continue moving in bad company, you will spoil your life and also bring bad name to your school and family. ये लिखना ज़रूरी है, है ना, कि भाई तुम्हें ये मालूम होना चाहिए कि तुम उसी कंपनी से जाने जाते हो जैसी कंपनी तुम रखते हो, है ना। और अगर ये चीज़ ऐसी ही चलती रही तो तुम जो है खुद की लाइफ भी ख़राब करोगे, साथ में स्कूल और घर को भी बदनाम करोगे। As we are not a rich family, we cannot afford to waste even a single rupee. Moreover, father has very high hopes for you. ये लिखना चाहो तो लिख सकते हो, वरना मैंडेटरी नहीं है कि आप रिच हो नहीं हो, है ना। आप एक पैसा भी अफोर्ड नहीं कर सकते वेस्ट करना, ये लिखना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। आपको सिर्फ रेलेवेंट चीज़ें डालनी है जो मोर देन इनफ है, जितना मैं आपको मार्क करा रही हूँ। I therefore advise you to shun bad company immediately and devote time to studies sincerely and wholeheartedly. I hope that you will not give me a chance to receive the same complaint against you. ये आपको लिखना है कि भाई मैं जो है आपको यही एडवाइस दूंगा या दूंगी कि भाई।
आप जो है इस कंपनी को जितने जल्दी हो सके उससे दूर हो जाओ और अपना जो टाइम है, अपनी जो भी आ, पूरे दिल से अपनी सिंसियरली स्टडीज़ करो और मैं आशा करता हूँ कि मुझे दोबारा ये कंप्लेन तुम्हारी नहीं मिलेगी। योर लविंग ब्रदर, ठीक है। और इस तरीके से आप लिख सकते हो, आप सिस्टर भी लिख सकते हो, योर लविंग सिस्टर, और अपना नाम डाल दो अगर नहीं दिया हुआ क्वेश्चन में नाम। इस तरीके से सिंपली आप इनफॉर्मल लेटर लिखते हो। अगर ये करना है तो आप ये करो, अदरवाइज फिर आप ये वाला कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना तीन ऑप्शन है, तीनों में से दो करने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एप्लीकेशन लिखनी है हेडमास्टर को वेकेशनल क्लासेस वगैरह के लिए, ठीक है। तो वही सिंपल टू द प्रिंसिपल होता है, फिर हमारे स्कूल का नाम आ जाता है, गिवन नहीं है तो अपने स्कूल का डाल दो, डेट डाल देना, प्रेजेंट डेट डाल देना, फिर respected sir with due respect या ड्यू रिगार्ड, इस तरीके से आप हमेशा अपना लेटर एप्लीकेशन शुरू करोगे। With due regard, it is submitted that the students of 10th class have wished to arrange special classes in English after the school's hours. ठीक है, हम सब जो है, जो class 10th के जो स्टूडेंट्स हैं वो आप ये चाहते हैं कि आप स्कूल के बाद हमारी इंग्लिश की एक्स्ट्रा क्लासेस लगवाएं। It is brought to our notice that our English lecture was not was out of station for 2 months. Consequently, most of the students have failed in the first terminal exam या first term exam. ठीक है, तो ये आपके नोटिस में हम ला रहे हैं, आपको ऑलरेडी पता होगा कि भाई 2 महीने से जो है इंग्लिश लेक्चर नहीं थे, क्लासेस नहीं हो रही थी और फर्स्ट टर्म का रिजल्ट काफ़ी बच्चों का ख़राब हुआ है। Now the worthy lecturer has joined the school, as such he may kindly be asked to take extra periods in the interest of the students community. अब टीचर जो है वो वापस आ चुके हैं, उन्होंने रिजॉइन कर लिया है, तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारी एक्स्ट्रा क्लासेस लगा दें, है ना, ताकि हम जो है अब सेकेंड टर्म में या आगे हमारा नुकसान ना हो। Yours obediently, yours faithfully, yours sincerely, नाम नहीं दिया तो आप अपना नाम डालते होगे जैसे मैंने यहाँ अपना डाला है, ठीक है। अब ये दो में से आपके पास ऑप्शन है, तीसरा आपके पास है पैराग्राफ लिखना है। अब इस ऑलरेडी इस क्वेश्चन में आपके पास ऑप्शन है, या तो स्पोर्ट्स डे पे लिखना है या हेल्थ इज वेल्थ पे लिखना है। तो तीन क्वेश्चन है आपके पास, या तो पैराग्राफ लिखना है, स्पोर्ट्स डे या हेल्थ इज वेल्थ में से एक पर, है ना, उसके साथ या तो एप्लीकेशन या लेटर करना है या फिर लेटर और एप्लीकेशन करना है, है ना। इस तरीके से तीन में से कोई दो अटेम्प्ट करने हैं। अब यहाँ पैराग्राफ है तो पैराग्राफ ईजी है, स्पोर्ट्स डे के बारे में लिखना है। Sports day is an important day which helps every student to indulge in physical activities and sports. It helps the students to take a break from their academic routine and enjoy playing sports. आपने लिख दिया स्पोर्ट्स डे जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट डे होता है क्योंकि इससे बच्चे जो है वो फिजिकल एक्टिविटीज़ में पार्ट लेते हैं, इन्वॉल्व होते हैं, उनको एक ब्रेक मिलता है, अपनी पढ़ाई लिखाई से इंजॉय करने का टाइम मिलता है। Most of the schools have common ways of celebrating sports days. काफ़ी सारे जो स्कूल्स हैं उनका कॉमन वे ही है सेलिब्रेट करने का, एनुअल स्पोर्ट्स डेज करा देते हैं वो। It encourages students to participate in it by partaking in sport activities like flat race, hurdle race, cycling, high and long jump and more. यहाँ पे आपको जो याद आ जाए, जो भी स्पोर्ट्स याद आ जाए आप वो डाल सकते हो, ज़रूरी नहीं कि जो मैंने लिखा है वही लिखो, है ना। तो ये बढ़ावा देते हैं स्पोर्ट्स डे बच्चों को ऐसी एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने के लिए।
Sports Day teaches us to be good sports, to try our best and that it's okay to lose sometimes because what matters most is having fun and trying your best. ठीक है, जो स्पोर्ट्स डे है वो हमें गुड स्पोर्ट्स सिखाता है, टीम स्पिरिट देता है, हमें ये भी सिखाता है कि जीतना हमेशा ज़रूरी नहीं होता। इंपॉर्टेंट क्या है कि आपने अपना बेस्ट दिया और आपने इंजॉय किया उसको करने में। ठीक है, अगर ये नहीं लिखना है तो हेल्थ इज वेल्थ पे लिख सकते हो। Health is the biggest wealth for a human being in his entire life. ठीक है, हेल्थ जो है वो हमारी सबसे बड़ी संपत्ति है पूरे लाइफ टाइम में। One can survive without excess money but one can't survive without good health. हम कम पैसों में गुजारा कर सकते हैं लेकिन हम कम हेल्थ के साथ सर्वाइव नहीं कर सकते। Health is something that we can't buy with money but we can take care of it and we can cure it when needed with the help of the money. हम हेल्थ को ख़रीद नहीं सकते, है ना, पैसों से, लेकिन हम उसे ठीक करने के लिए, उसका इलाज करने के लिए अगर हमें कोई प्रॉब्लम है तो हम मनी की हेल्प ले सकते हैं। If a person is not having good health he will not be able to enjoy his और her life to the fullest. अगर कोई इंसान हेल्दी नहीं है तो अपनी लाइफ फुल्ली कैसे इंजॉय कर पाएगा। Money doesn't make a person rich and happy but good health does. ठीक है, अगर आप, बहुत से ऐसे लोग हैं जो रिच होते हैं, काफ़ी पैसा उनके पास, लेकिन वो स्ट्रेस्ड होते हैं, है ना, हेल्थ वाइज सही नहीं होते, तो वो हैप्पी नहीं होते। लेकिन अगर आपकी हेल्थ अच्छी है तो आप ह-, हमेशा हैप्पी रहोगे। Moreover a person can't feel complete and happy without good health. Obviously जब आप फुल्ली इंजॉय नहीं कर सकते कोई चीज़ तो आप कम्प्लीटली, अ, कंप्लीट फील, फील भी नहीं करोगे। इस तरीके से किसी एक पर लिखना है तो तीनों में से कोई एक अटैम्प्ट करना है। ग्रामर है, यहाँ पे मॉडल्स दिए हैं, सूटेबल मॉडल्स यूज़ करने हैं। We dash pay our taxes. देखो टैक्सेस वगैरह पे करना कंपलसरी होता है ना, एक अगर लिमिट है कि हाँ आप टैक्स लगेगा तो वो पे करना कंपलसरी है, मैंडेटरी है। और जब भी कोई चीज़ कंपलसरी या मैंडेटरी होती है तो हम क्या यूज़ करते हैं, मस्ट। तो we must pay our taxes. I dash lift the box. हम यहाँ पे हमारी कैपेसिटी बता रहे हैं कि भाई मैं ये बॉक्स उठा सकती हूँ या उठा सकता हूँ, तो हम कैन यूज़ करते हैं। अब अगर हम वही कैपेसिटी पास्ट टाइम में बता रहे हैं कि भाई है ना, जब मैं एक लड़का था तो मैं और तेज़ दौड़ सकता था, तो यहाँ पर आप किस तरीके से बताओगे, कुड यूज़ करके। सिंपल। यहाँ पे आपको सेंटेंसेस को ट्रांसफॉर्म करना है जैसे आपको बोला गया है। She is too tired to play, आपको क्या करना है, टू रिमूव करना है। अब देखो अगर आपको क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि टू रिमूव करना है या फिर आपको इस सेंटेंस को सो और दैट यूज़ करके लिखना है, है ना, क्वेश्चन दोनों तरीके से आ जाए कि भाई यूज सो और दैट या रिमूव टू, दोनों ही कंडीशंस में आप इसको किस तरीके से लिखोगे। She is so tired.
that she can not या कांट प्ले, सिंपल, ठीक है। दोनों ही कंडीशंस में आपको इस तरीके से अपना सेंटेंस बनाना है। A man can not live forever, change into interrogative. तो यहाँ देखो सिर्फ बोला इंट्रोगेटिव में लिखना है, क्वेश्चन मार्क वाले बनाना है, ठीक है। तो कैन आपका पहले आ जाएगा, अ मैन। अब यहाँ देखो आपको ये नहीं बोला कि असर्टिव इंट्रोगेटिव देना है, तो यहाँ नॉट आपका आ रहा है कैन नॉट में, तो आप उसी तरीके से लिखोगे। तो can a man not live forever, ठीक है। सिर्फ ट्रांसफॉर्म करना है, मतलब नहीं बदलना। Kalidas was not a great poet, इसको असर्टिव में चेंज करना है। असर्टिव में चेंज करना है तो नॉट हटाना पड़ेगा और एडजेक्टिव जो होता है उसको ऑपोजिट लिखते हैं। बट ये चीज़ क्या है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, फैक्ट है। जब भी कोई चीज़ यूनिवर्सली ट्रू होती है हम चेंज नहीं करते, तो हम इसको सिंपल किस तरीके से लिख देंगे, Kalidas was a great poet. इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। चाहे आप एक्टिव पैसिव वॉइस कर रहे हो, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच कर रहे हो या ट्रांसफॉर्मेशन कर रहे हो, अगर कोई चीज़ यूनिवर्सली ट्रू है, फैक्ट है, है ना, सच है, तो आप उस चीज़ को कभी भी चेंज नहीं करोगे ट्रांसफॉर्मेशन या कुछ भी करने के टाइम। क्लियर है ये बात सबको? इस तरीके से आपको करना है, ठीक है। फिर आपका लिटरेचर सेक्शन है, आपको एक्सट्रैक्ट दिया हुआ है वो पढ़ना, उसके बेसिस पे क्वेश्चन एंड आंसर्स करने। What is the boy now who has lost his ball, देखो ये द बॉल पोएम का है, है ना। What, what is he to do? I saw it go merrily bouncing down the street and then merrily over there is in the water. ठीक है, द बॉल पोएम का ये एक्सट्रैक्ट है, उसके बेसिस पे क्वेश्चन एंड आंसर्स करने हैं। कौन सी पोएम का एक्सट्रैक्ट है, सीधा सीधा लिख दोगे the ball poem. Who has written these lines, किसके द्वारा है, कौन है इसके पोएट, याद रखना, इसीलिए बोलती हूँ पोएट याद रखना जरूरी है। John Berryman. What has the boy lost, ठीक है, बॉय ने क्या खो दी है, the boy has lost his ball, ठीक है। इस तरीके से सिंपल सिंपल वन वर्ड या वन लाइन आंसर दे सकते हो कि भाई जो पोए-, पोम है उसका नाम क्या था, poem is the ball poem, इस तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है। और सिंपली भी लिखोगे तो कोई आपके मार्क्स जो हैं कट नहीं होंगे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आप लिख सकते हो, अगर आपका आंसर करेक्ट है तो आपके मार्क्स कोई नहीं काटेगा, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना।
समझ आ गया? चलो नेक्स्ट चलते हैं आगे। इसमें से आपको सिर्फ तीन करने हैं, ठीक है। जितने भी दिए देखो कितने दिए हुए हैं, वन टू थ्री और फोर फाइव, फाइव में से सिर्फ तीन अटेम्प्ट करने हैं आपको, और सिक्सटी टू एट्टी वर्ड्स का लिखना और तीन तीन मार्क्स के हैं, मतलब तीन से चार लाइन का आपका आंसर होना चाहिए। Why was the young seagull afraid to fly? जो सीगल था वो डरता क्यों था उड़ने से? ये सारे क्वेश्चंस मैं आपको Ncert में भी और प्रीवियस वाले में भी करा चुकी हूँ। The young seagull was afraid to fly because it was its first, first flight. ठीक है, वो क्योंकि उसकी पहली उड़ान थी इसलिए वो डर रहा था। It is a well known fact that doing something for the first time is challenging, therefore all young birds must be afraid to make their first flights. ठीक है, ये, अ, जो है ये जानते हैं हम कोई भी नई चीज़ करने में हम थोड़ा कतराते हैं, हमें डर लगता है, इसलिए जो ये बर्ड्स होते हैं या सीगल था वो भी डर रहा था अपनी पहली उड़ान भरने से। Similarly, a human baby would also find it a challenging, it, it a challenge to take its first step. ठीक है, एक छोटा बच्चा होता है उसके लिए भी चैलेंजिंग होता है पहला स्टेप लेना। Where is Coorg? Why is, what is the main crop of Coorg? Coorg कहाँ है वो बताना है, और वहाँ के मेन क्रॉप्स और वहाँ पे मेन चीज़ें क्या है वो बतानी है। तो Coorg often known as Kodagu is Karnataka's small district. Coorg जो है उसको कोडागू भी बोला जाता है, कर्नाटका छोटा सा जिला है। Lying half way between Mangalore and Mysore, कहाँ है? मैंगलोर और मैसूर के बीच में है। Coorg's primary crop is coffee, वहाँ का मेन क्रॉप क्या है? कॉफ़ी है। The air is thick with energising coffee, वहाँ पे पूरे में कॉफ़ी की खुशबू आती रहती है। In prominent areas of town colonial houses and coffee estates are hidden under the canopies. इस तरीके से आपको पूरा आंसर लिखना है आपका तीन चार लाइन में। According to Robert Frost what do fire and ice stand for? Fire और आइस जो है वो आपको किस चीज़ के लिए है वो बताना है, ठीक है। ये क्वेश्चन है ना पहले और किसी पेपर में भी आया हुआ है, ठीक है, मतलब एमपी बिहार वाले पेपर जो मैंने कर, सॉरी बिहार नहीं एमपी या, अ, उसका एमपी के पेपर है आई गेस, है ना, उसमें आ रखा है। तो according to Robert Frost fire stands for greed, avarice, lust, conflict and fury. Ice stands for cruelty, intolerance, rigidity, insensitivity, coldness, indifference and hatred. ये सेम ऐसा का ऐसा क्वेश्चन आपका किसमें है, Ncert में भी है, ठीक है। तो आपको बताना है फायर जो है वो क्या क्या है, लालच के लिए है, लस्ट, कॉन्फ्लिक्ट है ना, गुस्सा, इन चीज़ों के लिए, और आइस क्या है, है ना, इनडिफरेंसेस के लिए, जिनमें कोई मतलब वही नहीं है, फीलिंग्स नहीं है, कोल्ड हेट्रेड है, वो सारी चीज़ें इस तरीके से। तो इनमें से आपको पांचों में से सिर्फ तीन अटेम्प्ट करने हैं। How is Ausable different from other secret agents? ये क्वेश्चन काफ़ी बार करवाया मैंने प्रीवियस क्वेश्चन एंड आंसर्स वाले सेक्शन में भी, और ये Ncert में भी था। Ausable was different from other secret agents because he lived in a small room in the musty corridor of a gloomy French hotel which was on the sixth and top floor. Ausable जो है वो काफ़ी डिफरेंट था दूसरे सीक्रेट एजेंट से, क्योंकि वो एक ऐसे गंदे से और ऐसी, अ, बुरे से और डिंजी से होटल में रुका हुआ था टॉप फ्लोर पे। There was nothing thrilling or adventurous about it, कुछ भी वहाँ पर जो है एडवेंचरस नहीं था। On the top of that he was extremely fat, और वो काफ़ी ज़्यादा मोटा था, ऐसे वेल बिल्ट दूसरे सीक्रेट एजेंट्स की तरह वो नहीं था। Who was Horace Denby and what kind of a person was he? Horace Denby कौन था और किस तरीके का इंसान था वो बताना है। Horace Denby was a 50 years old man, 50 साल का एक इंसान था, who robbed from the rich to satisfy his wish of buying expensive and rare books, जो अमीरों से जो है चोरी करता था अपनी विश पूरी करने के लिए, है ना, दुर्लभ और महँगी बुक्स खरीदने की। He made locks and was successful at his business, but his habit of stealing to fulfil his luxuries was not good. वो उसका लॉक्स वगैरह बनाने का काम था, उसमें वो काफ़ी सक्सेसफुल था, लेकिन उसकी जो हैबिट थी लग्जरीज वाली, बुक वगैरह वाली, उसकी वजह से उसको चोरी करनी पड़ती थी, जो कि अच्छी आदत नहीं थी। तो पाँचों में से सिर्फ तीन अटैम्प्ट करने हैं आपको। फिर यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन करने हैं, जितने भी हैं तीन है I guess, यहाँ पर, यहाँ पे तीन में से दो अटेम्प्ट करने हैं। पहला क्वेश्चन है मटिल्डा का कैरेक्टर स्केच बताना, जो नेकलेस वाली स्टोरी हमने पढ़ी थी उसमें जो मटिल्डा थी उसके बारे में आपको पूरा बताना है। तो Matilda Loisel is the daughter of a middle class family and is married to M Loisel. ठीक है, आपने पूरा बताया, उसका नाम बता दिया, मटिल्डा लॉइजल उसका पूरा नाम है, जो एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है और मिस्टर लॉइजल से उनकी शादी हुई। She is a gorgeous but unhappy young woman who longs to join the wealthy upper class to which she believes her beauty entitles her. वो काफ़ी सुंदर सी लेडी हैं, है ना, लेकिन वो काफ़ी अनहैप्पी है क्योंकि वो सोचती हैं कि भाई मैं इतनी खूबसूरत हूँ तो मुझे तो ऐसे बड़े अपर मिडिल क्लास फैमिली में होना चाहिए था। Matilda is dissatisfied and ungrateful despite her husband selfless efforts to please her and make her happy. Matilda जो है वो बहुत नाखुश है और अनग्रेटफुल है, मतलब वो शुक्रिया अदा नहीं करती कभी भी जब भी उसका हस्बैंड उसके लिए इतने सेल्फलेस एफर्ट्स लगाता है, है ना, उसको खुश रखने के लिए। When Matilda and her husband receive a party invitation from the minister of education, Matilda finally get the chance to live her aspirations. जब मटिल्डे और उनके हस्बैंड को एक पार्टी इनविटेशन आया एक अपर क्लास मिनिस्टर के वहाँ से, तो मटिल्डे को लगा कि ये मेरा चांस है अपनी चांस है अपनी सारी इच्छाएँ पूरा करने का। In order to look her best for the party, Matilda borrows a diamond necklace from her friend Jane Forester, Jean Forester. ठीक है, अब वो बेस्ट लगना चाहती थी पार्टी के लिए, तो उसने क्या किया, अपनी दोस्त से एक नेकलेस उधार लिया डायमंड का। At the ball Matilda is a huge hit but tragedy befalls when she misplaces the necklace. तो बॉल में तो वो काफ़ी सुंदर लग रही थी, सबने उसने तारीफ भी की, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उससे नेकलेस खो जाता है। In order to pay for a replacement that ultimately turns out to be a fake, Matilda is obliged to work for ten years. अब वो नया नेकलेस रिप्लेस करके देती है, जिसकी वजह से उसको दस साल काम करना पड़ता है और सारी अपनी चीज़ें छोड़नी पड़ती हैं।
As Matilda struggles with poverty, her beauty begins to fade. जब वो इतनी गरीबी से गुजर रही होती है, इतना काम, इतनी मेहनत करती है, तो उसकी ब्यूटी भी खत्म होने लगती है। Matilda only understands the true worth of contentment at that point and risk of a constant desire of materialistic things and social status. But end में उसको रियलाइज़ होता है कि उसकी ये जो सारी, अ, पैसे वाली चीज़ों को लेकर विशेष थी और स्टेटस था, ये सारी चीज़ों ने ही उसको क्या किया था, आज इस कंडीशन में, इस सिचुएशन में लाकर खड़ा कर दिया था। ठीक है, तो मेन आपको कैरेक्टर स्केच देना है तो आप ये मेन चीज़ें देकर यहाँ लास्ट वाली चीज़ दे सकते हो, पूरी स्टोरी आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर यहाँ पे देखो 120 टू 150 वर्ड्स लिखा है तो आप इसको बड़ा करने के लिए इस तरीके से लिख सकते हो। ये अटैम्प्ट करना, ये नहीं करना तो आप ये वाला कर सकते हो। What made Hari Singh come back to Anil, ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से हरी सिंह अनिल के पास वापस आ गया था? Hari Singh decided to return the stolen money because Hari thinks that Anil will react to the theft by showing a touch of sadness. ठीक है, हरी सिंह ने क्यों डिसाइड किया कि वो वापस जाएगा हरी के पास, सॉरी, अ, अनिल के पास, है ना, कि भाई वो थोड़ा सा जो है उदास होगा क्योंकि उसने मुझ पर विश्वास किया था। This sadness would not be for a loss of money but for the loss of trust. ये जो उसका उदा-, वो जो उदास होगा वो मेरे पे ये पैसों की वजह से नहीं होगा, बल्कि जो उसने मुझ पर विश्वास दिखाया था उसकी वजह से होगा। He also thought that Anil taught him how to read and write, and by using these skills, he will be able to earn much more money than what he was stealing at the point of time. उसको ये भी ध्यान आया कि अनिल उसे ऑलरेडी पढ़ना लिखाना सिखा रहा है, जिसकी वजह से वो जितना उसने अभी चोरी की इससे कहीं ज़्यादा पैसे वो कमा सकता है। He didn't want to betray Anil because it was the first time someone had trusted him that this much. वो अनिल को धोखा नहीं देना चाहता था क्योंकि ये पहली बार था जब उस पर किसी ने इतना विश्वास दिखाया था। This tells us that Hari Singh's heart has changed and he had become a better person. और यही चीज़ हमें बताती है कि हरी का दिल बदल चुका और वो एक अच्छा व्यक्ति बन चुका है। तो आप चाहो तो वो दो, ये दो क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो, या फिर ये है, इन तीनों में से बस कोई एक अटेम्प्ट करना है। Paper has more patience than people elucidate. ठीक है, इन जो कागज़ है उसके पास ज़्यादा सब्र है, पेशेंस है लोगों से, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। तो according to N A, paper is more patient than person because the diary is the silent recorder of N A's thoughts, non judgmental and patient. ठीक है, उसको ऐसा लगता है कि पेपर जो है वो ज़्यादा सब्र दिखाता है क्योंकि जो उसके पास डायरी थी वो एक साइलेंट रिकॉर्डर थी, वो कुछ बोलती नहीं थी, सिर्फ एन ए के थॉट उसमें वो लिखती थी, उसको जज नहीं करती थी। People on the other hand rarely listen and constantly censor her whenever she talks. अब दूसरी तरफ जो लोग होते हैं वो उसकी बात एक तो कभी-कभी ही सुनते थे और उसमें भी बोलते थे कि तुम ऐसे मत बात करो, ये मत करो। People are seldom interested in listening to the musings of a 13-year-old school girl, but a diary would not object or shut her up. जो लोग हैं वो न-, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं आएगा एक 13 साल की लड़की के बारे में, उसकी सोच के बारे में जानने में, लेकिन जो डायरी है ना वो उसे चुप कराएगी ना कोई ऑब्जेक्शन उठाएगी। It would patiently let her fill up its blank pages, blank pages with her thoughts. वो पेशेंटली उसे सारे अपने पेजेस फिल करने देगी अपने थॉट्स से।
Observation and comments without judgment. This diary writing was an extremely personal and intimate act for her and she decided that she would not let anyone read her. तो ये चीज़ काफ़ी पर्सनल थी उसके लिए और वो नहीं चाहती थी कि कोई भी इसे पढ़े। तो इस तरीके से आपके पास तीन क्वेश्चन है जिसमें से आपको कोई एक अटेम्प्ट करना है और यहाँ पे आपका जो पेपर है वो पूरा सॉल्व हो जाता है। तो best of luck to you all और मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.